हुआ हे गाइस वेलकम बैक टो वर यूटूब चैनल और आज किस वीडियो में हम अन्बॉक्स करने वाले हैं माई टीवी स्टिक के चोकि 2800 रुपए की रेंज में वन अफ बैस प्रोडक्ट बन सकता दोस्तों आपके लिए अगर आपके पास स्मार्ट टीवी नहीं और भाई उस टीवी को आप स्मार्ट टीवी बनाना चाहते हो तो वाई इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें 2800 बात करें तो simply HDMI से हमारी टीवी से कनेक्ट हो सकती है दोस्तों और भाई इसमें क्वार प्रोसेसर मिल जाता 64 बेस और बाई दो जीवी की रैम और 8 जीवी इंटर्नल स्टोरेज मिल जाती है जोकि अन एक्सपेंड डेबल मतलब एक्सपेंड नहीं होगी तो भाई चरूरत एक्सपेंड दरने की भाई टीवी पर गेम क्या तुम केलना है और भाई ये स्टिक आपकी सिंपली वाइफाई से कनेक्ट हो जाएगी आपको कुछ भी ब्राउजिंग करने है यूटूप वीडियो देखने है कुछ भी फोन की तरह है बिल्कुल तो चलिए दोस्तों जल् भाई जैसे कि तेक सकते कि कुछ ऐसे ताइब की पैकेजिंग में जाती है जाम को एक इसे तुमते हैं है तक मीख there? जैसे कप divergence कमाोच तक मुझन एक ब्राई ओसरा है को कुछ भी नियुकु आउगी आप सुरेद हैं तूर दिखर Place से HDMI कनेक्ट करते हो वैसे ही बिलकुल और यह भाई आपको इस टैप की MI की स्टिक यह है जो यह मिल जाती है भाई इसमें HDMI देखो दे रखा है आउटपुट एक आउटपुट दे रखा है जिसको आप टीवी से कनेक्ट करोगे सिंपली कुछ नहीं करना आपको टीवी के HDMI वोट में घुषेड देना है भाई आप देख के गुषेड देना है और यहां पर आपको मिल जाती है यह पावर केबल जो कि इसमें यहां पर कनेक्ट होके इसको पावर प्रोवाइड करवाएगी भाई इसको यह टीवी से पावर इतना नहीं लेती भाई यह अलग बना रखा है इन्होंने पावर इसको अलग चाहिए और यह भाई इसका अड़ेप्टर जो कि 5 वोट 1 एमपेर का आपको अड़ेप्टर मिल जाता है जो कि इसको पावर प्रोवाइड करवाने वाला है इसको देख सकते हो दोस्तों यहां अभी पावर स्पेसिफिकेशन इसकी दे रखी है मैं दिखा देता हूँ अभी यह रही और भाई इसका एक डेडिकेटिव रिमोट भी मिल जाता है भाई काफी ख़दरनाग बना रखा है इन्होंने और यह गूगल एसिस्टेंट और पावर ओन उफ और यह वाल्लिम अप जैसे कि देख सकते हो भाई इसमें कुछ इस चाइप आपको रिमोट मिल जाता है इसको यूज करके आप अपनी M.I.T.V.O कंट्रोल कर सकते हैं तो ओवरल बॉक्स में आपको यह चीज़ें मिल जाते हैं दोस्तों जल्दी से अपनी M.I.T.V.O कर लेते हैं और देखते हैं क्या-क्या फीचर्स हमको यह प्रोवाइड करवा देती हैं तो सबसे पहले हम इसको अन कर लेते हैं दोस्तों जैसे कि देख सकते हो भाई हमने अन कर ले इसको कनेक्ट करने के बाद और ऐसे कुछ भाई यह एंड्रोइड का स्टार्टिंग दे रखा कुछ है अनिमेशन टाइप यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा दोस्तों और जैसे कि देख सकते हो एंडरीड लिखा आ चुका है मैंने इसको अल्रेडी सारा कुछ सैट अप कर लिया उसके बाद ही मैं यह वीडियो बना रहा हूं जैसे कि मैंने वाइफाई से कनेक्ट कर लिया और जो भी एप मैं यूस करता हूं उसको भी इंस्टॉल कर लिया इ भाई 1080p 60fps मेरी TV के लिए बिल्कुल साही है क्योंकि यह 1080p 60fps सपोर्ट करते हैं लेकिन अगर आपकी TV 4K है भाई तो आप इससे हाईर वर्जन में भी जा सकते हो जो कि 3500 तक की रेंज में आपको मिल जाएगा उसमें भाई आपको और भी फीचर मिलते हैं पैंडराइव का सपोर्ट मिलता है और भी काफी जाएदा सपोर्ट इसमें आपको मिल जाता है तो भाई जैसे की देख सकते हो दोस्तो हमने लाइव चला दिया ऐंड़ी TV 2.8 यूट्व से लाइव चल रहा है दोस्तो है जैसे कि आप जैस्तों फोन में देखते हो न वैसे ही आप इसमें ड तो मैं दूसरी वीडियो लगाता हूँ दोस्तों, चो कि 60 fps पे चले, 1080p 60 fps पे चले, जैसे कि मैं सर्च कर लेता हूँ और यहां से आप सर्च भी कर सकते हो दोस्तों जैसे कि और कोई वीडियो सर्च करता हूँ, रुको लेफ्ट साइड में मैं सर्च कर लेता हूँ वीडियो को यहां से 4K 60fps 4K 60fps HDR यहां गई वीडियो तो मैं फस्ट वाले ही चला देता हूँ वीडियो चल चुका है जैसे कि देख सकते हो आप दोस्तों वीडियो चलने के साथ हिं आप कट बीकर सकते हो वीडिव को शेये को तो और वीडियो कॉलेटी भाई पूरी टैनटी पी 60fps पर चल भी जैसे कि ऄ चलिया यहां के बाई कैमरे में आपको क्वालिटी इतनी ना दिखे लेकिन बाई क्वालिटी तो आपकी TV पर डिबेंड करती है क्योंकि यह तो full 1080p 60fps वीडियो आउटपुट देगा तो दोस्तो यह रोबाद रही हमारी TV के एप्लिकेशन सपोर्ट की YouTube सपोर्ट की कैसे कुछ यह सपोर्ट करता है भाई इसका सपोर्ट मुझे ठीक तक लगा तो अब हम दोस्तो बात कर लेते हैं इसमें हम 3rd party एप्लिकेशन कैसे इंस्टॉल कर सकती है तो थर्ड बाटी अप्लिकेशन इस्टॉल करने के लिए हमने यूज किया अप्टोई TV जिसका लिंक में आपको डेस्क्रिप्शन में देदूगा आपको वहां से डाउलोड करके इसको अपने टीवी में टांसफर कर लेना है और इस्टॉल कर लेना है इसके अंदर आपको ब अप्लिकेशन आप इस्टॉल कर सकते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों आप लाइव टीवी चैनल को कैसे इन्जॉय करें अपने इस टीवी पर स्मार्ट इवर उसके लिए हमने जुगाड निकाला दोस्तों थोप टीवी एप्लिकेशन है वहां पर आपको अपने और व्यूचिनजी के सारे चैनल्स और डिकाती है जैसrtgal कि देख सकते दोस्तों कितने चैनल से आप आपको डिकन dewशान से आपको ंस टीवी पर हि आपका नहीं सहे जिर दूस्तिघ आप सारे या जया करने ार ले जूई अलिए और आप्कार कॉवापना फिर चstore आप्यरत वालो ढमनेक्स और में संसा कि अभणा पर अब हम्हाइब दूस्ति ओ सकुतर निल यहां यहां पर जैसे कि मैं चला दो Sony BBC Earth यहां पर चला के देखते हैं कैसी कुछ quality आपको यहां पर मिलती है quality आपको ठीक टाक ही मिल जाती है जैसा कि देख सकते हो दोस्तों आप भाई यह जो quality आप देख रहे हैं यह तो भाई इस app के जरीए quality दी जा रही है आपको मेन quality content से है तो आप YouTube से चेक कर सकते हो क्या कुछ आपको quality है प्रवाइड कर वादिती है और भाई हम यहां पर अपना वैदर भी चेक कर सकते हैं इसमें इन विल्ट आती है वाई एक वैदर चेक करने की आप यहां से अपना वैदर भी चेक कर सकते हो भाई और हम बात कर लेते हैं इसके रिमोट के बारे में दोस्तों यहां पर dedicated keys को हम प्रेस करें जैसे प्राइम वीडियो मैंने प्रेस किया तो भाई डारेक्ली हमें प्राइम वीडियो की आप पर लैंड करवा देगा जैसा क देख सकते हो दोस्तों हम लैड हो चुके हैं प्राइम वीडियो की और जैसे कि हम नेटफलिक्स वाली प्रेस करते हैं तो सिंपली नेटफलिक्स पे पहुँच जाओगे भाई बहुत ही सिंपल इन्होंने रिमोट विराने की कोशिश करी है बिल्कुल ही सिंपल जादा कुछ मुश्किल लिए हैं और भाई आप गूगल एसिस्टेंट का भी इन्होंने दे रखा है इसको प्रेस करने से आप भाई जो आपका गूगल पोन में खुलता है भाई ग यूटोब का feature ही है गो सकता है दोस्तों इस feature के बारे में आपको अलड़ए पता हो तो भाई टैंसन लेने की जरूट नहीं है अगर आपको पता है तो भाई शानती रखे बनाए रखे को कमेंट वह बोलने की जरूटनी है सब पता है मेरो तो भाई सबसे पहले आपको जाना है यूटूब पे और आपको यूटूब की सैटिंग्स में चले जाना है जैसे कि हम जाते हैं यूटूब की सैटिंग्स पे और यहाँ पे आपको लिंक विद टीवी कोड कर लेना है और यह हर बार यूनिक आता है दोस्तों हर बार यूनिक आता है जैसे कि देख सकते हो तो simply आपको ये टीवी कोड अपने फोन के यूटूब में डालना पड़ेगा तो यूटूब कोल लेना अपने फोन में और भाई आपको करना है साइटिंस में जाना है यूटूब कोल के अपने यूटूब में और भाई वाच ओन टीवी आपको अप्शन होगा इससे आपको क्लिक करना है और एंटर कोड ये कोड आपको डालना पड़ेगा यहां पर तो फटावर से हम डाल लेते हैं इस कोड और लिंक आप्शन आजेग करना है और दोस्तों जैसे कि मैं चला दो है वाली वीडियो तो ऐसे करके आएगा şu आपको करादे है बूद गया तो भाई जैसा कि म्हाइट देख सकते हो यस इंप्ल हमारी हो वीडियो चल चुकी है टीवी में तो भाई ऐसे करके भी आप अपनी सिंपले कोई भी वीडियो प्ले कर सकते हो अपनी टीवी पे जो कि आप यूटूब पे देखना चाहते हो लेकिन आप टीवी पे चला सकते हो डायकली उसको सर्च करने की वजया आप डायकली यहां से अपने फोन स से उसको प्ले कर सकति हो रहा आपको यह सारे मेरी वीडियोस चला करसा रहा है तो दोस्तों हम इसकी कुछ सैटिंस को भी चैक कर लेते हैं इसकी सैटिंस और यहां पर system update को हम चेक कर लेंगे क्या कोछ इसमे system update भाई आया हुआ कि नहीं आया हुआ यह चेक कर लेंगे हम तो भाई अपटू डेट है भाई टीवी पूरी तो यहां से up to date है और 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 नीचे जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ आपकर मिल जाएंगे वर्जन resolution आप चेंज भी कर सकते हो यहां से देखो कितने सारे resolution आपको यहां पर मिल रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा MI TV Stick के जरी हम अपनी simple TV को smart कैसे बना सकते हैं और भाई इसका full utilization कैसे कर सकते हैं तो भाई अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और भाई इसके साथ यह चैनल को subscribe भी कर दें और भाई हम stream भी करते रहते हैं gaming stream इस चैनल पे तो अगर आप उसको भी support करना चाहत करना जाए सकते हैं